Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग हमारे रेलवे DFCCIL के एग्जामिनेशन का Previous Year Question Paper का पार्ट 4 डिस्कस करने वाले हैं। देखिए 2018 में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे हम लोग एज इट इज डिस्कस कर रहे हैं। अभी तक के हमने 3 सेशन ऑलरेडी डिस्कस करा चुके हैं इस DFCCIL के एग्जामिनेशन के लिए। That means dedicated freight corridor corporation of India limited के द्वारा जो 1074 नंबर ऑफ वैकेंसीज उन्होंने रिलीज कर दिए, उसका हम लोग Previous Year Question Paper को सबसे पहले डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद हम लोग जो न्यू MCQs रहेंगे वो हम लोग सिक्वेंशियली डिस्कस करेंगे, जैसे कि हमने एग्जाम पैटर्न और डिटेल सिलेबस में डिस्कस किया था। अभी तक के दो Previous Year Question डिस्कस करा चुके हैं, जो कि सर्किट एनालिसिस पे, जिसमें हमने 24 क्वेश्चंस को डिस्कस किया, और उसके बाद हमने जो पा-, हमारा पार्ट 3 था इलेक्ट्रिकल मशीन्स के, उसमें हमने 24 क्वेश्चन डिस्कस किए। ठीक है, आउट ऑफ 96 क्वेश्चन। देखिए आपके रिक्वेस्ट के अनुसार हमने 24 क्वेश्चंस की एक सीरीज भी शुरू कर दी नॉन टेक्निकल की, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले, जैसे कि मैंने आपको इस एग्जाम पैटर्न में बताया था, सिलेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली। और ये आपके जो 60 क्वेश्चन आपको Junior Executive के एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले, उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। उसका पार्ट 1 ऑलरेडी हो चुका है और ये सारे सेशंस की जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देता हूँ, ये सेशन के बाद में आपको जाके देखना होगा। देखिए Executive Electrical में जो 96 क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें हम लोग जो पहले दो टॉपिक्स होने के बाद में हम लोग Electronics के आज हम लोग सेशंस को, अ, MCQs को डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग measurement, control system, material system और बाकी जो रेस्ट टॉपिक है उसके हम लोग MCQs कवर अप करा देंगे जल्दी से जल्दी। तो हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं with our very first question. देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, how many diodes are used to construct a half wave, full wave and bridge rectifier circuits respectively. हमें कितने डायोड की रिक्वायरमेंट रहती है अगर हम लोग एक हाफ वेव डेवलप करते रेक्टिफायर, फुल वेव डेवलप करते और एक ब्रिज रेक्टिफायर। तो हाफ वेव के लिए हमें सिर्फ एक डायोड की रिक्वायरमेंट रहती है, फुल वेव के लिए दो, और ब्रिज के लिए हमारे पास इस तरीके से जो हम लोग कॉम्बिनेशन बनाते हैं, ठीक है, ब्रिज के लिए उसके हम लोग 4 डायोड की हमारे पास रिक्वायरमेंट रहती है। ठीक है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन उन्होंने पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 2, if the resolution of a digital to analog converter is approximately 0.04% of its full scale range, तो उसमें से ये कौन सा कन्वर्टर होगा। अगर हमारा रिजोल्यूशन जो है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर का जो कि approximately 0.4% of its full scale range, तो हमारा कौन सा कन्वर्टर होगा। ध्यान में रखिएगा रिजोल्यूशन क्या रहता है, ये रहता है हमारा ratio of step size and full scale output. तो क्या रहता है हमारा 100 upon two raised to power n minus one is equals to जो हमारा रिजोल्यूशन आता है, ठीक है, वो आता है हमारा 0.4%। इसको अगर हम लोग 100 से डिवाइड कर लेते तो हमारा वैल्यू आ जाता है 0.04। ठीक है, इसको अगर आप सॉल्व कर ले तो n का वैल्यू जो होता है बेस्ट पॉसिबल वैल्यू वो आता है 8। दैट मीन्स ये कौन सा कन्वर्टर होगा, ये होगा हमारा 8 bit converter. That is option C will be correct answer in this case. ठीक है, देखते हैं अभी हमारा next question, question number 3, the product of two binary number 011 and 110 is what. देखिए इसको काफ़ी बेस्ट सिंपल अप्रोच में आपको बताने वाला हूँ। 011 और 110 का हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। ठीक है, हम लोग इसको डेसिमल में कन्वर्ट करके भी कर सकते हैं या फिर बाइनरी में भी कन्वर्ट कर सके करके हम लोग कर सकते हैं, बट अब आपको ईजी वे बता देता हूँ। देखिए वन वन जीरो आपको बता दूँ, जीरो को हम लोग मल्टीप्लाई करना है टू रेस्ट पावर जीरो से, इस वन को मल्टीप्लाई करना है टू रेस्ट पावर वन से, और इस वन को मल्टीप्लाई करना है टू रेस्ट पावर टू से, ठीक है। तो इसका वैल्यू आ जाएगा फोर टू और यहाँ पे जीरो, दैट मीन्स इसका वैल्यू आ गया सिक्स, और इस वैल्यू का क्या आता है टू रेस्ट पावर जीरो कितना होता है वन, और टू रेस्ट पावर वन होता है हमारा टू, टू प्लस वन हमारा आ गया थ्री। हमारे पास डेसिमल में इसका वैल्यू आ गया, दैट मीन्स इसका वैल्यू होता है हमारा थ्री। आप देख के भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। और इसका वैल्यू आ गया सिक्स, थ्री इंटू सिक्स कितना होता है एटीन होता है, ठीक है। आप इसमें ऑप्शन में ढूंढ लो, जो भी आपको एटीन को किस तरीके से आप रिप्रेजेंट कर पाओगे बाइनरी में, वो रहेगा हमारा ऑप्शन सी। देखिए ऑप्शन सी में हमारे पास क्या है वन डबल जीरो वन जीरो, ठीक है। इसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे टू रेस्ट पावर जीरो, ये तो हमारा जीरो आ जाएगा, टू रेस्ट पावर वन तो हमारा कितना वैल्यू आ जाएगा टू, ठीक है। ओके, ये फिर टू रेस्ट पावर हमारा टू रहेगा, ये भी जीरो रहेगा, टू रेस्ट पावर थ्री ये भी जीरो रहेगा, और टू रेस्ट पावर फोर जो, जो कि वैल्यू आएगा हमारा सिक्सटीन। अब सिक्सटीन प्लस टू की अगर हम लोग एडिशन करते तो हमारा आता है एटीन, दैट मीन्स ये हमारा ऑप्शन सी है करेक्ट है। इस तरीके से आप बेसिक अप्रोच लगा के भी इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। मैं आपको आने वाले सेशन में बताऊंगा कि आपको इसके लिए कौन सा वीडियो हमारा रेफर करना होगा, जो हमारे बाइनरी टू डेसिमल और ये सारी जो ऑक्टल कन्वर्जन वगैरह है ये आप उसमें से सीख जाओगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Among the following which is a fixed frequency oscillator. देखिए इसमें से चार हमारे पास ऑसिलेटर गिवन है, crystal, phase shift, Hartley and Colpitts. तो इसमें से कौन सा फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर जिसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फिक्स्ड रहती है, तो है हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर। देखिए क्रिस्टल ऑसिलेटर एक मटेरियल रहता है, ठीक है, जो एक हमारे fix desired set of frequency पे हमारा वो वर्क करता है, ठीक है। ये क्रिस्टल ऑसिलेटर हमारा टाइमिंग जनरेट करने के लिए हम लोग बेसिकली इसको यूज़ करते हैं, ओके। तो ये हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर है, हमारा फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the output and input voltage of emitter follower. देखिए ये कॉमन इमीटर सर्किट नहीं, अगर कॉमन इमीटर रहता तो आप 180 डिग्री मार्क करके आते थे, बट ये emitter follower circuit is common collector amplifier, ये होता है हमारा कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर, ठीक है। तो कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर का इनपुट और आउटपुट में कोई भी फेज डिफरेंस नहीं रहता, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए जिस तरीके से आप यहाँ पे देख रहे हो इनपुट और आउटपुट में जो है हमारा कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर, जिसको हम लोग कहते हैं इमीटर फॉलोअर सर्किट, ठीक है। ऐसा भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा गया, emitter follower circuit is also known as a common collector amplifier. तो इसमें इनपुट और आउटपुट में कोई भी फेज शिफ्ट नहीं रहती, हालांकि कॉमन कॉमन इमीटर में वन एटी डिग्री का फेज शिफ्ट रहता है, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, question number seven, A or with A B get simplified to. देखिए ए और है ए बी, हम लोग प्लस को क्या लिखते हैं और, और मल्टीप्लिकेशन है तो हम लोग इसको डॉट लिखते हैं, देखिए एंडेड अगर होगा तो ध्यान में रखिएगा। तो हम लोग ए इसमें से कॉमन निकाल पाएंगे, one plus B, A or with B. और मैंने आपको बताया था अकॉर्डिंग टू और लॉ, Anything odd with a one, हमने anything odd with a one क्या रहता है हमारा, वो रहता है one, that means A multiplied by one, तो हमारा इसका वैल्यू आ जाता है ए। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। कल ही हमने हमारा जो Instagram का पेज है उसके लिए मैंने आपके जो ये शॉर्ट ट्रिक्स रहते, ठीक है, और laws, and laws, distributive laws, De Morgan's के लॉ, इसके लिए हमने एक ही पेज में हमने ये पोस्ट अपलोड करा दिया। हालांकि मैंने इसको TELEGRAM Channel पे अपलोड करा दिया, अगर इसको आपने नहीं देखा होगा तो उसको जाके देखिएगा। और हमारे दोनों भी पेजेस जो है COACHIFY अंडरस्कोर ऑफिशियल और Electrical Engineering MCQs के Instagram पेज को हमें फॉलो करना होगा। इस तरीके से आपको मैं पोस्ट प्रोवाइड कराते रहता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight, in a certain transistor emitter current is a, emitter current है आई जो है हमारा 1.04 टाइम्स ऑफ द IC current है, ठीक है, दैट मीन्स कलेक्टर करंट है। अगर हमारा इमीटर करंट 12 एम्पियर का है, 12 मिली एम्पियर का, तो हमें बेस करंट पूछा गया। यहाँ पे बेस करंट की वैल्यू क्या है पूछा गया। आपको पता ही होगा इमीटर करंट का सम ऑफ कितने रहता है, वो रहता है हमारा base current plus collector current, that means emitter current is a addition of base current as well as collector current. हमें बेस करंट का वैल्यू पूछा होगा, पूछा है, उसके लिए हमारे पास इमीटर का ऑलरेडी गिवन है, कलेक्टर का हमें निकालना पड़ेगा। तो हम लोग कैसे निकालेंगे, यहाँ पे इमीटर का ऑलरेडी गिवन है 12 into ten raised to power minus three, अगर हम लोग उसको 1.04 से डिवाइड कर लेते तो हमारे पास आईसी का वैल्यू आता है, जो कि वैल्यू आएगा हमारा 0.01154। ये आ गया हमारा कलेक्टर करंट का, ठीक है, आईसी का वैल्यू। अब हम लोग आई आई बी का वैल्यू निकालना होगा तो हम लोग आई का जो वैल्यू गिवन है 12 into ten raised to power minus three milli ampere, ये हो गया हमारा इमीटर करंट। उसमें से अगर हम लोग ये जो आईसी का वैल्यू है गिवन है जो अभी हमारे पास आया 0.01154, इसको अगर आप कर लेते तो आपका वैल्यू आ जाता है 462 माइक्रो एम्पियर, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा गाइस। तो ये था हमारा इसका करेक्ट आंसर, दैट मीन जो बेस करंट है वो आया हमारा 462 माइक्रो एम्पियर्स, ठीक है। कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी होगी बायपोलर ट्रांजिस्टर के कैरेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड। देखिए मैंने अभी आपको बताया था एमिटर करंट रहता है बेस करंट और कलेक्टर करंट का एडिशन। अल्फा क्या रहता है हमारा ratio of collector current to the emitter current, ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। देखिए alpha, okay, ratio of collector current to the emitter current. Beta क्या रहता है, ratio of collector current to the base current, ठीक है, उसकी रेंज भी यहाँ पे गिवन है। गैमा क्या रहता है, ratio of emitter current to the base current, और बीटा प्लस वन भी हम लोग उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स आपके लिए बताई, ये इसको ध्यान में रखिएगा। काफ़ी भी इसमें इसी के डिपेंडेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं बेसिक electronics में, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, question number 9, state the respective ripple factor and efficiency of a full wave rectifier. देखिए फुल वेव रेक्टिफायर की हमें रिपल फैक्टर पूछा गया और एफिशिएंसी पूछी गई है, ठीक है, वो क्या होगी, ठीक है, मैं बता देता हूँ, उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। मैं आपके लिए एक जो नेक्स्ट चार्ट है आपको यहाँ पे प्रेजेंट करा प्रेजेंट करा रहा हूँ सो दैट आप इसको अच्छी तरीके से समझ सको, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन, कौन सा था हमारे पास, फुल वेव रेक्टिफायर का जो रिपल फैक्टर है, रिपल फैक्टर है ये हमारा पॉइंट फोर एट और इसका एफिशिएंसी कितना है एटी वन पॉइंट टू परसेंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। ये चार्ट इसमें से हंड्रेड परसेंट एक से दो क्वेश्चंस आपको इस साल पूछे जाने वाले, ठीक है। इसका आरएमएस का वैल्यू कितना रहता है, डीसी लोड पावर कितना रहता है, ripple factor, peak inverse value वो आपको सेंटर टाइप में टू वीएम रहता है, ऐसा काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। Form factor, crest factor, transformer utilization factor, ये वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए मैंने चार्ट प्रेजेंट किया है। इसको आप अच्छी तरीके से एग्जामिनेशन से पहले एक बार रिवाइज करके जाना होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा क्या था, रिस्पेक्टिव रिपल फैक्टर और एफिशिएंसी कितना है हमारा फुल वेव रेक्टिफायर का पॉइंट फोर एट है और eighty one point two percent हमारा उसका एफिशिएंसी है, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, question number ten. State the octal equivalent of a hexadecimal number B three four to the base sixteen. Hexadecimal है इसलिए इसका बेस सिक्सटीन है, ठीक है। अगर हमें कन्वर्ट करना होगा इसको ऑक्टल में तो क्या करेंगे, देखिए बी थर्टी फोर को हम लोग लिख लेंगे। अगर हमारा हेक्साडेसिमल है तो बी को हम लोग क्या रिप्रेजेंट करते हैं गाइस, हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं इलेवन। थ्री को हम लोग क्या रिप्रेजेंट करते हैं जीरो जीरो, ठीक है। बी दैट मीन्स क्या होता है वन, तो उसी को हम लोग अगर बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम लोग क्या करेंगे वन जीरो वन वन, ठीक है। मैं आपको इसको एक्सप्लेन करता हूँ। थ्री को हम लोग किस तरीके से लिखते हैं जीरो जीरो वन वन। देखिए चार टाइम्स फोर प्लेसेस क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि इसका बेस जो है वो सिक्सटीन है, तो हम लोग उसके चीज़ में चार के पेयर बनाते हैं। फोर को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं जीरो वन जीरो जीरो। मैं आपको ऐसे कलर चेंज करके बताता हूँ, देखिए कैसा काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत जाती है। Two raised power zero, two raised power one, two raised power two, two raised power two multiplied by one कितना हो जाएगा फोर, आ गया हमारा वैल्यू फोर, ठीक है। Two raised power zero one, two raised power two raised power zero one, two raised power one कितना आ जाएगा हमारा टू, वन प्लस टू थ्री, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग इस zero one zero one one को भी आप हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। इसको हम लोग एक लाइन में लिख लेंगे one zero double one zero zero one one, ठीक है। ये हो गया हमारा जीरो वन जीरो जीरो। हमें क्या पूछा गया है ऑक्टल इक्विवेलेंट, ऑक्टल का बेस कितना है हमारा एट है, ठीक है। तो हमने इसको, मैंने आपको अच्छी तरीके से इसके पहले भी पढ़ा है, इसमें हम लोग हम लोग थ्री तीन तीन के पेयर करेंगे, तीन तीन three pairs we will create, ठीक है। तीन तीन के पेयर कर दिए तो हमारे पास इसका वैल्यू कितना आया, ठीक है, इसका वैल्यू आया हमारा फोर, ठीक है। Two raised power two, two raised power one और टू रेस्ट पावर टू कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारा सिक्स, ठीक है। ये आ जाएगा हमारा फोर और ये आ जाएगा हमारा five, five four six four to the base eight, that means it is octal number. तो ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। ये हो गया हमारा ऑक्टल। देखिए हमने क्या किया, ये जो हेक्साडेसिमल को हमने सबसे पहले बाइनरी में कन्वर्ट कर लिया, ये हो गया हमारा बाइनरी में, ठीक है, टू द बेस टू। इससे हमने इजीली फाइंड आउट कर लिया, इसमें तीन तीन के पेयर बनाए हमने और तीन तीन के पेयर के रिप्रेजेंटेशन में हमने उसके नंबर निकाल लिए ऑक्टल में, तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा five four six four to the base eight.
इसको अच्छी तरीके से समझना होगा तो हमने COACHIFY- चैनल पे ये नंबर सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया। देखिए इसी सेशन में आप देखोगे तो तीन से चार क्वेश्चन सेम टॉपिक के ऊपर पूछे गए। ये सेशन प्लीज़ जाके देखिएगा, इसके भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देता हूँ। अगर कोई स्टूडेंट्स नए हैं तो ये स्टूडेंट जाके देखिएगा, जिसमें हमने decimal to binary, octal to binary, binary to decimal और ये जो बाकी any base to any base conversion, मान लो आपके पास हेक्साडेसिमल टू आपको बाइनरी पूछा गया, कोई भी अगर आपको वैल्यू पूछी जाती है तो हमने ये नंबर सिस्टम में हमारे सेशन में कवर करा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, इससे आपके ये जो कंसेप्ट है ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Then the next question is question number 11, Zener diode are used to. देखिए जीनर डायोड हम लोग वोल्टेज रेगुलेटर करके भी यूज़ करते हैं, क्योंकि इसका शार्प ब्रेकडाउन जो रहता है, रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन, इसका हम लोग काफ़ी बेनिफिट उठाते हैं, ठीक है। और इसका सिंबल कुछ इस तरीके से रहता है, ठीक है। ये हो गया हमारा जीनर डायोड का, और ये हम लोग एज अ वोल्टेज रेगुलेटर करके भी यूज़ करते हैं, ठीक है। Option A will be correct answer in this case. Next question is question number 12। ये मैंने आपको काफ़ी बार पढ़ाया है। देखिए इसमें कंडीशन पूछी गई है ट्रांजिस्टर की जब वो ऑपरेट करते हैं कट ऑफ रीजन में। अब उस कट ऑफ रीजन में हमारे पास में इमीटर टू बेस जंक्शन रहता है, ठीक है, और हमारे पास में कलेक्टर टू बेस जंक्शन रहता है। तो वो रिवर्स बायस होना चाहिए, फॉरवर्ड बायस होना चाहिए, ये हमें पूछा गया। तो जब वो कट ऑफ रीजन में ऑपरेट होता है तब हमारा जो इमीटर टू बेस जंक्शन वो होना चाहिए रिवर्स बायस में, और कलेक्टर टू बेस जंक्शन वो भी हमारा रिवर्स बायस में ही होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए मैंने आपके यहाँ पे चार्ट मेंशन किया, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। Cut off, active, reverse active and saturation, emitter base, collector base और कलेक्टर बेस बायसिंग क्या होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे इमीटर बेस बायसिंग भी हमारा जो है कट ऑफ रीजन में वो भी रिवर्स होना चाहिए, कलेक्टर बेस में भी रिवर्स होना चाहिए। और इसका एप्लीकेशन क्या है, वो एज अ ऑफ स्विच करके काम करते हैं। जब सैचुरेशन रहता है, दोनों भी फॉरवर्ड रहते हैं, तो उस टाइम पे हमारा स्विच ऑन रहता है, ठीक है। ये ऑन स्विच हो गया सैचुरेशन में, और ऑफ स्विच में हम कुछ इस तरीके से रहती है। एक्टिव रीजन में वो हमारा एज अ एम्पलीफायर करके काम करता है, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, option D, which is emitter base junction होना चाहिए हमारा रिवर्स, और कलेक्टर बेस जंक्शन भी हमारा रिवर्स होना चाहिए, जो अब हम लोग ट्रांजिस्टर को, ठीक है, as a cut off region में ऑपरेट करते हैं, ठीक है। Next question is question number 13, voltage regulation is given by. देखिए वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला काफ़ी सिंपल है, voltage of no load minus voltage at full load upon voltage at full load. देखिए ऐसा क्वेश्चन आपको सिंपल सा पूछा गया था। ये हालांकि हम लोग MCQs को सॉल्व करते वक्त भी काफ़ी बार करते हैं, बट लेकिन इसके फॉर्मूलेज ही आपको पूछे गए, ठीक है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। Next question is the charge carriage will have a greatest mobility. Greatest mobility का मतलब क्या आता है, जो इजीली पास हो सके, इजीली मूव हो सके, उसको हम लोग कहते हैं मोबाइल, ठीक है। ग्रेटेस्ट मोबिलिटी किसकी रहती है इसमें से, इलेक्ट्रॉन्स की रहती है, पॉजिटिव आयंस की रहती है, होल्स की रहती है, फिर निगेटिव आयंस की रहती है। तो ध्यान में रखिएगा इलेक्ट्रॉन्स की जो है हमारी मोबिलिटी काफ़ी अच्छी रहती है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Next question is ideal value of C M R R. C M R R का फुल फॉर्म क्या होता है? कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो। ये हमारा मेजर है how well the two half of the input differential amplifier stages are matched. तो आइडियली जो सी एम आर आर का वैल्यू होना चाहिए वो होना चाहिए इन्फाइनाइट, बट ये जो वैल्यू रहता है टिपिकल वैल्यू वो भी आपको पूछी जा सकती है, वो हंड्रेड डेसिबल का वैल्यू रहता है, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर प्रैक्टिकल पूछा गया तो हंड्रेड डेसिबल आप मार्क करके आइएगा, ठीक है। Next question is question number sixteen, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमें रेस्पेक्टिव, देखिए मैंने आपको बताया था वो सेशन जाके देखिएगा, हंड्रेड परसेंट इसमें से दो तीन क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले। अभी यहाँ क्या पूछा गया, sixty five to the base eight यहाँ हमारे हमारे पास बताया गया। हमारे पास डेसिबल और हमारे पास हेक्साडेसिमल नंबर पूछा गया। इसका हमारे पास डेसिमल, डेसिमल का बेस कितना रहने वाला है टेन, और हेक्साडेसिमल का बेस कितना रहने वाला है सिक्सटीन, दोनों भी नंबर पूछे गए, ठीक है। एक ही क्वेश्चन में उन्होंने दोनों, ये आपके लिए मैंने सैंपल करके डाला है, ये आप इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। अगर हमारे पास में इसका डेसिमल इक्विवेलेंट निकालना है sixty five to the base eight का, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो ऑक्टल टू डेसिमल में, जिसे मैंने आपको वहाँ पे एक्सप्लेन किया, सिक्सटी फाइव को हमें क्या करना पड़ेगा, ऑक्टल का बेस एट रहता है तो हम लोगों को एट रेस्ट एट से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इस फाइव को एट रेस्ट पावर जीरो से और सिक्स को हमें एट रेस्ट पावर वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसको हम लोग eight raised power zero that means हम लोग इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि eight raised power zero one होता है, वन इंटू फाइव वही आ जाएगा फाइव, ठीक है। और हमारे पास जो एट रेस्ट पावर वन है इसका वैल्यू आ जाता है एट, ठीक है। एट इंटू सिक्स यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्स एट ज़ा वो आता है फोर्टी एट, प्लस हमारे पास ये फाइव ऐड करेंगे तो हमारा इसका वैल्यू आ जाता है, ठीक है, वो आता है फिफ्टी थ्री, ठीक है, ओके। तो ये वैल्यू आ गया फिफ्टी थ्री। अब ये फिफ्टी थ्री वैल्यू कौन सा है, ये है हमारा डेसिमल नंबर, ठीक है, फिफ्टी थ्री वैल्यू आ गई हमारी डेसिमल नंबर की। अब हमारे पास हेक्साडेसिमल नंबर की वैल्यू पूछी गई। देखिए हम लोग हेक्साडेसिमल को कैसे निकाल पाएंगे, अगर हमारे पास में बेस का ये वैल्यू आ गया to the base ten, that means decimal number का वैल्यू आ गया, तो हम लोग हेक्साडेसिमल भी इसको आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। क्या करेगा, यहाँ पे जो फाइव है और हमारे पास थ्री है तो इसको हम लोग इसमें रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ठीक है, लाइक बाइनरी में रिप्रेजेंट कर लेते हैं। फाइव को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, जीरो वन जीरो, और थ्री को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, जीरो वन वन। या फिर ऐसा ना करते हुए हम लोग रिवर्स मेथड ना चाहते हुए हम लोग डायरेक्टली जो यहाँ पे वैल्यूज़ गिवन है सिक्सटी फाइव उसी को हम लोग कन्वर्ट कर लेते हैं, उसी से हमारा आ जाता है, ठीक है। सिक्स को हम लोग किस तरीके किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, वन वन जीरो से, और फाइव को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे वन जीरो वन से, ठीक है। हम लोग इसको सिक्वेंशियली लिख लेंगे, ठीक है, one one zero one zero one. तो अगर हमारे पास हेक्साडेसिमल नंबर पूछा गया तो हम लोग चार चार के पेयर बनाएंगे। मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करा दिया। तो इसमें ये फर्स्ट पेयर हो गया और ये हमारे सेकंड पेयर, इसके आगे हम लोग जीरो लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो वन जीरो का वैल्यू कितना आता है, वो आता है हमारा थ्री, ये आता है हमारा फाइव, ठीक है, नॉट अ थ्री, देखिए ध्यान में रखिएगा। ओके, टू रेस्ट पावर हम लोग जीरो मल्टीप्लाई करते हैं, two raised power one, two raised power two, ठीक है, तो टू रेस्ट पावर टू हो जाएगा फोर, फोर मल्टीप्लाइड बाय वन आ जाएगा हमारा फोर, ये जीरो आ जाएगा, plus two raised power zero आ जाएगा हमारा वन, दैट मीन्स ये आ गया हमारा वैल्यू फाइव। और इसको हम लोग वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू रेस्ट पावर जीरो ये आ जाएगा हमारा one, two raised power one ये आ जाएगा हमारा टू, तो ये आ गया हमारा थ्री, ठीक है, टू प्लस वन ये आ गया थ्री और ये आ गया हमारा फाइव, दैट मीन्स हमारा बेस में जो वैल्यू आया वह आया हमारा थर्टी फाइव, ठीक है। I hope आपको यहाँ पे समझ में आएगा। दैट मीन्स जो हेक्साडेसिमल में जो कन्वर्जन आया हमारा थर्टी फाइव, ठीक है, हेक्साडेसिमल उसका बेस सिक्सटीन है, ठीक है, तो डेसिमल इक्विवेलेंट हमारा फिफ्टी थ्री आया और हेक्साडेसिमल हमारा जिसका बेस सिक्सटीन है वहाँ आया उसका वैल्यू आया हमारा फिफ्टी थ्री, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। देखिए डेसिमल इक्विवेलेंट और हेक्साडेसिमल पूछा गया था, हमारे पास में ऑक्टल ऑक्टल वैल्यू गिवन था, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने एक स्क्रीनशॉट मेंशन किया वो ऑक्टल टू डेसिमल कन्वर्जन है, मैंने हालांकि काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आएगा। अगर आपको बेसिक से अच्छी तरीके से समझना है, जो मैं आपको क्विकली यहाँ पे जो कन्वर्जन करके दे रहा हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत जा रही है, I know, उसके लिए आप प्लीज़ वो सेशन जाके देखिएगा, दस से पंद्रह मिनट के सेशन में आपको वो सारी चीज़ें कवर अप हो जाएगी। उसी से हमने यहाँ पे मैंने मेंशन किया कि ऑक्टल टू डेसिमल आपको कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then the next question is question number seventeen. The lower and upper cut off frequency are also called as. Lower और अपर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी को हम लोग क्या कहते हैं, हाफ पावर, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The binary equivalent of a decimal twenty two is what. देखिए डेसिमल ट्वेंटी टू का बाइनरी इक्विवेलेंट क्या होगा, काफ़ी सिंपल है गाइस, बाय ऑप्शन भी आप जा सकते हो। देखिए हम लोग सबसे पहला ऑप्शन लेते हैं one zero double one zero, ठीक है, बाइनरी। हालांकि हम लोग इसके दो तीन मेथड्स भी है, बट मैं आपको बाय क्रॉस वेरिफिकेशन मेथड भी आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। ये क्या हो जाएगा हमारा two raised power zero, two raised power one, two raised power two, two raised power three, two raised power four. तो आपको टू रेस्ट पावर फोर उसको हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वो आ जाएगा हमारा sixteen, two raised power two आ जाएगा हमारा फोर, ये तो हमारा जीरो आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर, प्लस हमारा टू रेस्ट पावर वन कितना आ जाएगा हमारा, वो आ जाएगा टू, ठीक है, टू रेस्ट पावर वन हमारा जीरो आ जाएगा। Sixteen plus four twenty plus two twenty two, इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। That means option A will be correct answer in this case. काफ़ी सिंपल है ये। एक बार आप बाइनरी नंबर जो है सीक्वेंसिंग कैसे लेते हैं, two raised power zero, two raised power one, two, three, four, ये सीक्वेंस अगर आप जान जान लोगे इजीली तो आपको ये बाइनरी नंबर आप इसको one zero one one zero ऐसे ना पकड़ते हो, आप डायरेक्टली यहाँ पे काउंट करना शुरू कर दोगे। जैसे कि ये हो गया टू फोर और ये हो गया सिक्सटीन, ठीक है, तो सिक्सटीन प्लस फोर हमारा आ गया ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू। आप इस ईजिली आसानी से इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थे हमारे एटीन क्वेश्चन गाइस, जिसमें हमने डिस्कस किया electronics के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको Previous Year एग्जामिनेशन में पूछे गए थे।
देखिए अभी तक के हमने अगर हम लोग काउंट करते हैं 48 क्वेश्चंस तो हमने वहाँ पे कवर कराए थे, ठीक है, सर्किट एनालिसिस पे और इस पे, और हम लोग आज के सेशन में फोर्टी, अ, एटीन क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। तो 18 प्लस 48 हमारा कितना वैल्यू आता है, वो आता है हमारा 66 क्वेश्चन। आउट ऑफ 96 क्वेश्चन हमने 66 क्वेश्चन कवर कराए, कवर करा लिए 2018 के पेपर के। जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट सेशन में प्रोवाइड करा देता हूँ। आशा करता हूँ आपको आज का सेशन समझ में आएगा। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करेगा। को-, कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा। जो हमने सेशन आपको नॉन टेक्निकल के लिए बताए थे, यहाँ पे आप क्लिक करके अभी जाके देख सकते हो। हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs और COACHIFY को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब करें। कोई भी दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा। So guys, thanks for watching this session and have a nice day.